पाकिस्तान में पिछले दिनों भारी बारिश के दौरान सिंध प्रांत के पुरातात्विक स्थल मोहनजोदड़ो के करीब एक अनोखी प्राचीन मूर्ति मिली, जिसे बुद्धा पेंडेंट कहा गया। अब इस घटना के बाद चीन की सबसे बड़ी नदी सूखी तो वहाँ बुद्ध की मूर्तियाँ निकली। इसे प्रकृति का चमत्कार कहा जा रहा है। यूरोप के बाद अब चीन भीषण गर्मी से तबाह है। चीन के कई शहरों में तापमान की बढ़ोतरी नित दिन नए रिकॉर्ड बना रही है। तेज़ी से बढ़ रहे तापमान की वजह से चीन ने साल का पहला राष्ट्रीय सूखा अलर्ट भी जारी कर दिया है। गर्मी की वजह से चीन की कई नदियाँ भी सूख रही है। इस बीच एशिया की सबसे बड़ी नदी भी लगभग तीन चौथाई सूख गई है। यांगजी नदी के गिरते जलस्तर के कारण चीन के दक्षिण पश्चिम शहर चोंगकिंग में एक जलमग्न द्वीप और उस पर बुद्ध मूर्तियाँ मिली है। ये तीनों बुद्ध मूर्तियाँ एक चट्टान में बड़ी खूबसूरती से तराशी गई हैं। जानकारों के मुताबिक ये मूर्तियाँ लगभग डेढ़ हज़ार साल पुरानी हो सकती है। ये मूर्तियाँ फोयलियांग नामक द्वीप चट्टान पर पाई गई, जिन्हें शुरू में मिंग और किंग राजवंशों के दौरान निर्मित के रूप में पहचाना गया है। इनमें से एक में कमल के आसन पर बैठे बुद्ध को दर्शाया गया है। प्रख्यात इतिहासकार राजेंद्र प्रसाद सिंह ने फेसबुक पर लिखा है कि बड़ी खबर चीन से आ रही है। फ़िलहाल चीन में भीषण गर्मी है, सो नदियों का पानी घट गया है। चीन की एंगजी नदी में भी पानी घटा है। सिचुआन प्रांत के चोंगकिंग में एंगजी नदी से तीन बुद्ध मूर्तियाँ निकली है। तीनों बुद्ध मूर्तियाँ चट्टान पर बनी हैं। सामने की मूर्ति कमल आसन पर बुद्ध मुद्रा में बैठी है।